नमस्कार, मैं ज्योतिष चौहान। विधानसभा की सीट हरियाणा में कुल नब्बे है, लेकिन इसमें एक सीट जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही खास है, वो जुलाना विधानसभा सीट है, जहां से Vinesh Phogat को मैदान में कांग्रेस की तरफ से उतारा गया है। और उसमें एक खास गांव आता है बख्ताखेड़ा, जहां से उनका जो गांव है वो यही गांव है जिस वक्त हम लोग मौजूद हैं यहां पर, और तमाम लोगों से बातचीत करने वाले हैं। चूँकि कल यहां पर Vinesh Phogat आई थी, आ, उनका सम्मान किया गया, उनका आगमन पे तमाम लोग इकट्ठा हुए, लेकिन गांव के लोग क्या कुछ सोच रहे हैं और विधानसभा में क्या कुछ माहौल चल रहा है, ये तमाम लोगों से हम बातचीत करने वाले हैं। आपका क्या नाम है साहब?
नरेश कुमार।
तो बताइए, सबसे पहले तो Vinesh Phogat चुनाव लड़ रही हैं, कैसा लग रहा है गांव वालों को और क्या सोच रहे हैं?
भाई साहब, पूरे गांव में, पूरे हल्के में इतनी खुशी है और कांग्रेस नेतृत्व का, rahulgandhi जी का, भूपेंद्र हुड्डा जी का और deepender hooda जी का बड़ा स्वागत कर रहा है गांव इस फैसले का, क्योंकि एक बेटी ने जो कुश्ती में अपना दम दिखाया ना, अब वो राजनीति में अपना दम दिखाएगी।
हम्म। हम्म।
वो बहन और बेटियों के लिए एक प्रेरणा बनेगी, उनके लिए एक आइकॉन होगी। क्योंकि जो प्रधानमंत्री ने एक नारा दिया था हरियाणा की धरती से, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, लेकिन सरकार उस नारे पर सौ परसेंट विफल रही। क्योंकि जब जंतर मंतर पे लड़कियों पहलवानों ने प्रोटेस्ट कराया, वहाँ घसीटा गया भाई साहब। बहन बेटी किसकी होती है? सभी की होती है। आज इस गांव की बेटी है वो बस स्टैंड पे जाएगी, आज तो इंडिविजुअल कहेगी फलाने की लड़की है, बस स्टैंड पे जाएगी तो वह पूरे गांव की हो जाती है वो। और वो भारत का जिसने तिरंगे को रिप्रेजेंटेड कराया है, एक सौ पैंतालीस करोड़ आबादी का बोझ लेकर वो ओलंपिक में गए हैं, जो बहन बेटियां गई हैं, जो भाई गए हैं, उन्होंने वहाँ देश का गौरव बढ़ाने के लिए कितना बोझ होता है। लेकिन यहाँ बीजेपी क्या कह रही है, अनिल विज ने बोला कि बेटी कांग्रेस की बनना पसंद करा, बेटी बेटी होती है, बेटी किस किसी पार्टी की नहीं होती। क्या बेटियां बीजेपी में नहीं है?
Vinesh Phogat ने कहा कि जिस वक्त मेरे साथ ये सब कुछ हो रहा था, कांग्रेस पार्टी स्टैंड लेकर खड़ी थी और तमाम विपक्षी पार्टी, बीजेपी के कई नेताओं नेता जो है वो सीधा हमला करने से Vinesh Phogat बच रहे हैं, तो क्या सॉफ्ट कॉर्नर है कहीं ना कहीं?
बीजेपी जितने भी महिला एमपी थी, राज्यसभा से थी, सभी के पास एक लेटर डाला गया था। आप प्रोटेस्ट प्रोटेस्ट के वक्त डाला गया था।
उस वक्त में, प्रोटेस्ट के वक्त
अब तो ऑन रिकॉर्ड आपको पता भी है, मेरे से ज़्यादा जानकार हो आप। कोई भी महिला बीजेपी की पदाधिकारी या चुनी हुई इलेक्टेड है या राज्यसभा से कोई नहीं पहुंचा। तो आप कैसे कह रही है बीजेपी की चुनाव लड़ना था तो हम भी टिकट दे देते। समझो मेरी बात, बीजेपी ने तो एक बाहुबली था, पैरेलल में सरकार चलाता है, वो खिलाफ में बयान भी नहीं दिया, प्रधानमंत्री ने दिया नहीं, वे बेटियों के फेवर में एक बयान तो देना चाहिए था। वो देश की बेटियां थी, वो जंतर मंतर ऐसी चीज़ नहीं है कि कोई छोटी चीज़ है भाई, कोई छोटा प्लेटफार्म नहीं है जंतर मंतर। वहाँ से ऑल इंडिया या वर्ल्ड की मीडिया कवर करती है। परमिशन किसने दी? बीजेपी की गवर्नमेंट थी, बीजेपी ने दी।
समझे मेरी बात?
बृजभूषण कई बयान दे रहे थे जब टिकट फाइनल हुआ Vinesh Phogat का, तो कई बयान दे रहे थे, लेकिन बीजेपी ने कहा कि इस पर चुप रहने के लिए अभी, तो क्या लगता है कि राजनीतिक कहीं ना कहीं नुकसान दिखाई दे रहा था बीजेपी को?
बीजेपी ने जो कल मैंने भी वो बयान पढ़ा था, अगर बीजेपी सही में बेटी का सम्मान चाहती है ना, तो यहाँ से प्रत्याशी ना दे।
हाँ। हम्म। अच्छा, मतलब यहाँ से अपना कैंडिडेट ना उतारे।
भाई देखो, सम्मान देना, किसी को भी सम्मान दे रहे हैं, बीजेपी चाहती है भाई ये देश का गौरव है, भाई खिलाड़ियों के खिलाफ बयान मत दो, तो अपना पिता प्रत्याशी ना दे बीजेपी, इससे बड़ा सम्मान क्या और?
हाँ।
भाई बेटी मान रहे हो देश की, तो आप किस कह रहे हो, आपके शब्द ही है कि भाई बीजेपी ने ये कहा है कि अब इनके खिलाफ हम ना जाएं, टिप्पणी ना करें, भाई आप प्रत्याशी मत उतारो। इस
सूबे के मुख्यमंत्री सैनी जी ने कहा कि कहीं ना कहीं वो कांग्रेस के बहलावे में आ गई या जाल में आ गई, इस तरीके के शब्द उन्होंने इस्तेमाल किया, क्या मानते हैं आप?
देखो पॉलिटिकल चीज़ें है ना, आप समझो इस बात को, जो नायब सैनी ने बयान दिया हमारे मुख्यमंत्री साहब हरियाणा के, क्योंकि देखो मुख्यमंत्री सभी का होता है, वो किसी एक का नहीं होता।
हाँ। हाँ।
मुख्यमंत्री ने यह बयान देना चाहिए था भाई हम बेटी का सम्मान करते हैं। क्या बीजेपी ने खिलाड़ी चुनाव नहीं, वो खिलाड़ी चुनाव लड़े हैं हमारे ओलंपिक में, ये था अपना,
नहीं, उन्होंने कहा कि हम सम्मान करते हैं, लेकिन वो कांग्रेस की तरफ चलेंगे, मतलब इस तरीके से इशारा किया।
समझे नहीं आप, एक बात बताओ, जब प्रोटेस्ट चल रहा था बात वहीं आ जाती है, बीजेपी ने वहाँ खड़ा होना चाहिए था बेटियों के साथ। भाई जब विपक्ष खड़ा है, भाई विपक्ष ने जो मदद करी है, प्रोटेस्ट किसी एक का नहीं था, ये तो आगे आने वाली पीढ़ी के लिए प्रोटेस्ट था। ये खिलाड़ी ये कह रहे थे कि इनका तो ये तो वैसे जाना चाह रहे हैं, दम नहीं है, चले हुए कारतूस हैं, तो उस बेटी ने, उन जो बेटियां गई है वो ट्रायल दे के गई, उन्होंने अपना दम ऑर्डर पेरिस में दिखाया, वर्ल्ड ने देखा है। भाई बीजेपी क्या कह रही थी, बीजेपी क्या नहीं कह रही है, तो बीजेपी जाने।
ठीक है, अब तो मैदान में उतर गई है, तो गांव वालों की तरफ से क्या तैयारी चल रही है ये बताइए।
गांव वालों की तैयारी कल आपने देख भी ली, पूरे हल्के की देख ली। मेरा गांव, मेरा हल्का पौड़ी से शुरू होता है, पूरा हल्का वहाँ गया हुआ था, वो आप लोगों ने कल कवर भी कराया है। और पूरा गांव, मतलब मैं भी कह रहा हूँ कि चुनाव शुरू नहीं हुआ क्योंकि नॉमिनेशन नहीं कराया, फिर भी पूरा गांव से दस टीमें चली हुई हैं हल्के में, भेजा हमारी रिश्तेदार
अच्छा, अभी से प्रचार और तमाम चीजें लोगों से मिलना।
बिल्कुल बिल्कुल चली हुई हैं, बुजुर्ग हैं, युवा हैं, महिलाएं हैं, सभी बेटियां हैं, क्योंकि बेटी है भाई, ये बहू है यहाँ की, तो बेटियां भी मतलब एक कदम चुनाव मूवमेंट पकड़ रहा है हमारा। आज चुनाव, हमने चुनाव लड़ना है अब, समझे मेरी बात, उसके लिए हर चीज़ तैयार है। आप भी आपने छोटा नोटिस दिया, अब हम बीस पच्चीस साथी इकट्ठे करें, लेकिन आज गांव में आप घूम हो एक बार गांव में, पता आपको लगेगा हर।
अच्छा, बजरंग पुनिया ने कहा कि अगर सीएम साहब को लगता है तो सीएम साहब खुद यहाँ से चुनाव लड़, लड़ लें, यहाँ से आकर जो सैनी जी हैं। तो लगता है कि इतना बड़ा मतलब एक तरफा माहौल Vinesh Phogat के पक्ष में यहाँ बनेगा, जो सीएम साहब अगर खुद भी आ जाएं तो, जैसा भी बजरंग पुनिया ने कहा।
भाई साहब पता है क्या है, माहौल तो आपने जब सत्रह तारीख को विनेश आई ना भारत, माहौल तो वहीं बन गया था।
हाँ,
जब ओलंपिक में वो चीज़ डिस्क्वालीफाई, माहौल वहीं बन गया था। एक सिंपैथी है भाई, इस बेटी ने दम दिखाया किसी कारणवश। देखो हम आरोप नहीं लगा रहे, वो चीज़ें बहुत लंबी है। उस बेटी ने भी बार बार कहा ये चीज़ें भाई टाइम लगेगा मैं बताने में, ये वो थोड़ी लंबी चीज़ें होती हैं। तो माहौल तो पूरा मोमेंट इसके साथ खड़ा है, पूरा हल्का इसके साथ खड़ा है।
चलिए ये बताइए कि जैसे खेल से पॉलिटिक्स में आना, तो आप लोगों को पूरी तरह से मतलब खुशी है इस बात से कि भाई?
जी बिल्कुल पूरी खुशी है, क्योंकि राजनीतिक क्षेत्र जो है, राजनीतिक जो पावर है, वो इंसान को इतनी पावर देता है कि वो समाज में बहुत बड़ा क्रांतिकारी परिवर्तन ला सकता है, ठीक है ना।
हाँ, इधर हाँ, हाँ,
तो उस हिसाब से जो इन्होंने एंट्री की है राजनीति में, इसका हम भरपूर स्वागत करते हैं। लोकतंत्र के जो चार चार स्तंभ हैं, आज वर्तमान में बीजेपी की सरकार है, उसमें चारों स्तंभ पूरी तरह दबोच रखे हैं। जैसे बाज चिड़िया को दबोच लेता है ना, ऐसे ही नरेंद्र दामोदर दास मोदी ने चारों स्तंभों को दबोच रखे हैं। और मीडिया अगर बीजेपी का प्रचार ना करे और सत्य बात बोले तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि इनकी 240 सीटें आ जाती, मतलब ही नहीं था। ये सारी नारा 400 पार का था जनाब, फिर भी ये 240 तक भी ये सिर्फ मीडिया, झूठी मीडिया के कारण, जो मीडिया खरीदी हुई है, डरी हुई है, नौकरशाही डरी हुई है, जो सच्चे ईमानदार नेता उनको जेलों में डाल रही है, कोई प्रूफ नहीं मिल रहे, कोई सबूत नहीं मिल रहे।
नारा तो 400 पार का था,
देश का जो सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश है वो भी अचंभित है, सरकार के खिलाफ उसको भी डिसीजन लेने पड़ रहे हैं। लाल किले से क्या बोला था प्रधानमंत्री ने उस टाइम, देखा था आपने चेहरा सुप्रीम कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं। तो जनाब ये मैंने अपनी ज़िंदगी में इतना झूठा, इतना बहरूपिया और इतना राजनीति का मास्टरमाइंड आदमी नहीं देखा जो पल पल में बदल, गिरगिट की तरह बदलता है।
मतलब केंद्र से भी पूरी तरीके से नाराजगी है, केंद्र से पूरी तरीके से नाराजगी है।
केंद्र से भी नाराजगी है और हरियाणा में भी जो दस साल बीजेपी के थे इससे भी पूरी तरह नाराजगी है। आखिर उन्होंने हरियाणा को दिया क्या है? कुछ लड़के जिस बात पर आकर रुक जाते हैं कि भाई इसके राज में जो है ना ये नौकरियां मिली हैं, बगैर रिश्वत के नौकरियां मिली हैं। अब वो नौकरी देखिए आप कैसे मिली हैं, डी ग्रुप में या सी ग्रुप में मिली हैं। तो वो लड़के जो क्लास नंबर वन या क्लास नंबर टू जहाँ तक एजुकेशन एजुकेटेड लड़के हैं, उनके हाथों में ट्रे पकड़ा दी पानी की, चाय के गिलास पकड़ा दिए, झाड़ू पकड़ा दी।
ठीक है, ये बताइए कि ठीक है, अभी अभी लोकसभा के चुनाव में पांच पांच सीटें दोनों के पास आई, मतलब बराबर बराबर की फाइट रही। विधानसभा की स्थिति क्या है?
देखिए, विधानसभा में निश्चित तौर पर कांग्रेस की सरकार बनेगी, इसमें कोई दो राय नहीं। सीटों का अनुमान तो मैं नहीं बता पाऊंगा, ठीक है, लेकिन ये निश्चित है कि हरियाणा में कांग्रेस की सरकार निश्चित तौर पर बनेगी। अब का, अब की बार बदलाव होगा। हाँ,
चलिए ठीक है, आप भी बता दीजिए भाई साहब, क्या सोचा जा रहा है, क्या सोच रहे हैं?
बढ़िया सोच रहे हैं।
बढ़िया में क्या सोच रहे हैं, क्या तैयारी है?
फल तैयारी है।
पूरी तैयारी है?
हाँ, फल
तो सरकार को रखना है या बदलना है?
बदलना है।
बदलना है।
हाँ,
दो तीन वजह ऐसी जिसको लेकर लगता है कि भाई सरकार ने काम नहीं किया, जिसको लेकर नाराजगी है।
नाराजगी फल है जमा।
वजह मतलब कौन कौन से मुद्दे ऐसे रहे?
बस मुद्दा तो पूछे ना।
चलिए, है हाँ जी,
किसान आंदोलन वाला ही सबसे बड़ा मुद्दा है जी। दो साल बॉर्डर पर पड़ा रहा है पूरा हरियाणा पंजाब, इससे बड़ा मुद्दा एक किसान के लिए क्या होगा। ये किसान की बेटी है, हमारा फर्ज बनता है कि हम इसके साथ एकजुट होकर लगे रहें।
ठीक है, बताइए कुछ कह रहे थे।
हमारा जो ब्लॉक है जुलाना, पिछले दस साल से बीजेपी की सरकार है और ये हरियाणा का मेरे ख्याल में सबसे बैकवर्ड एरिया है।
हाँ,
इस एरिया के अंदर बीजेपी ने एक काम भी नहीं किया। पंचायती ग्रांट तो हर सरकार देती है, जुलाना में कोई भी एक काम गिनवा दे ये बीजेपी सरकार। यहाँ पे कॉलेज बना भूपेंद्र सिंह हुड्डा के राज में बना, नई अनाज मंडी बनी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के राज में बना, नया मेडिकल बना भूपेंद्र सिंह हुड्डा के राज में बना, या पुराना मेडिकल स्टेशन जो कुछ भी है सब कांग्रेस के शासनकाल में हुए हैं। बीजेपी के राज में इस हलके को कुछ नहीं मिला, ये सच्चाई है। इन्होंने तो बीजेपी ने सिर्फ लोगों को धर्म और जाति के नाम पर बांट दिया है। धर्म एक ऐसा क्षेत्र है जिसको लोग जैसे हिंदू धर्म और मुसलमान में उलझा दिया। किसी भी हिंदू से पूछ लो आप, उसको यही नहीं मालूम कि मैं हिंदू क्यों हूँ, हिंदू की परिभाषा क्या है, हिंदू के क्या नियम है, क्या विचारधारा हिंदू की होनी चाहिए और मुसलमान के खिलाफ क्यों आप, आप क्यों हो, पता ही नहीं है। धर्म का ही मायना नहीं है। और इस सातिर जो राजनेता है ये मिस्टर मोदी, इसने और जो उसका साथी एक और अमित शाह, ये बड़े तकड़े खिलाड़ी हैं। इन्होंने देश को धर्म में बांट के और देश पे कब्जा कर लिया है।
बहुत ज्यादा नाराजगी है। हाँ
कह रहे हैं कि भाई अगर रोबोट भी आ जाए ना तब भी तब भी वो हार नहीं सकती।
हाँ, थोड़ा सा आ गया जी। हाँ, अच्छा,
गांव में खुशी का माहौल है, पूरे हलके में खुशी का माहौल है।
हाँ,
हर युवा, नौजवान, बूढ़ा, लेडीज सब साथ में है।
हम्म,
पूरा गांव एकजुट हो गए, पूरा हलका एकजुट हो गया उनके साथ में है।
कल आपसे मुलाकात हुई थी?
बिल्कुल मुलाकात, ये हमारा छोटा भाई है सोमवीर, बचपन से साथ खेले हुए हैं, मुलाकात भी नहीं होगी।
अच्छा, हम्म,
हमारे ताऊ का लड़का है, तो मुलाकात तो ये तो आपने छोटी सी बात कह दी।
तो आप लोग नहीं नहीं मैं मैं इसलिए कल काफ़ी भीड़ थी और गांव वाले फिर
भीड़ में जब कोई बचपन का साथी है तो उससे मुलाकात भीड़ में वो सौ आदमी हज़ार आदमी में भी दिख जाएगा, वो भाई तो भाई ही है।
तो अभी आप लोग चुनाव प्रचार के लिए क्या तैयारी कर रहे हैं?
तैयारी फुल है, बस अब ऑफिस की शुरुआत है। ऑफिस शुरुआत होते ही सब युवा साथी जितने बुजुर्ग हैं सब पूरे हल्के में अपनी जान पहचान जहाँ है हर जगह हम विजिट करेंगे। और
अच्छा, चुनाव प्रचार के लिए भी उनको प्रदेश से कहा गया है, वो आने वाले दिनों में चुनाव प्रचार करेंगे, तो क्या विधानसभा पे उनका कोई असर पड़ेगा इसका?
देखो जी, विधानसभा पे तो ऐसा है, चुनाव प्रचार तो पहले ही हो रहा है। वो एक जाना माना चेहरा है, वो इंटरनेशनल चेहरा है, ऐसा नहीं है कि वो एक नया है, कोई भी मेरे जैसा बंदा आके खड़ा हो गया है, वो दुनिया में उसकी पहचान है। प्रचार वो एक स्टेटमेंट भी अपनी दे दें तो भी दुनिया उसको ध्यान से सुनती है। आजकल सोशल मीडिया पे Vinesh Phogat ही है। हरियाणा तो बहुत बड़ा है, नब्बे सीटें हैं, इस सीट पे ही ऐसा क्यों हो कि पूरा जोर बीजेपी ने और सीट बना रहा है, तो इसमें कोई दम है इसलिए बना रखी है।
हाँ, हॉट सीट बना हुआ है। हाँ। हाँ।
तो यहाँ पे कोई मजबूती है इसलिए उनका ध्यान यहाँ पे है। पूरा हल्का साथ में आपने कल देखा भी होगा, पूरी जोरों शोरों से सब तैयारी चली हुई है। और हम हमारे में जितना जोर है, जितनी ताकत है, हम साथ में हैं उसके।
हाँ, ठीक है। प्रदेश को लेकर क्या कहना चाहेंगे? दस साल तो आपने सरकार को देखा, थोड़ा कुर्सी इधर कर देते हैं।
प्रदेश तो ऐसा है जी, प्रदेश में आपको ही पता है बेरोजगारी का क्या माहौल है, युवाओं को बाहर निकलना पड़ रहा है।
हाँ हाँ।
मैं खुद यूरोप में काम करता हूँ, ट्रक ड्राइवर हूँ। तो आप यहाँ का हालात देख लो, शोषण कितना हो रहा है मजदूर का, कर्मचारी का। बीजेपी सरकार में गुड़गांव में ही देख लो आप क्या हाल हुए हैं, कितनी कंपनियों में प्रॉब्लम आई है। तो कितने युवा साथी
सैनी जी आने के बाद कुछ मतलब बदलाव हुआ, जैसा बीजेपी ने देखा कि भाई
टाइम कितना मिला सर इनको, तो सिर्फ एक चेहरा बना के सामने रख दिया कि अपनी कमियां छुपाने के लिए एक नया चेहरा ला के दे दिया। सैनी जी हैं, चलो वो भी हमारे भाई हैं, हमारे समाज से हैं, लेकिन उनको तो बस एक
मेरा अगला सवाल यही था कि जाति समीकरण देखते हुए ओबीसी समाज से बैठाया।
देखो ये कोई जात पात का तो है ही नहीं काम। छत्तीस बिरादरी
नहीं, मैं कह रहा हूं कि सरकार ने, बीजेपी ने, बीजेपी के दिल्ली के जो आ, मतलब उनके जो आला नेता है, वो उन्होंने सोचा कि भाई जातीय के समीकरण से कुछ फायदा मिल जाए।
ये तो ये ये तो बीजेपी की चाल ही रही हमेशा, धर्म पे और जाति पे लड़ाने की तो चाल ही रही है। ये पैतरे तो चलाते रहते, लेकिन आज सब लोग समझ चुके हैं इस चीज़ को।
हम्म
आज कोई मूर्ख नहीं है, हर लोग, हर व्यक्ति सोशल मीडिया से जुड़ा हुआ है, हर मतलब अच्छा व्यक्तित्व है सबका, सब जानते हैं। बड़े पहले हम बच्चे थे, कौन इन इलेक्शनों में कौन इंटरफेयर करता था, सब वोट डाल के आ जाते थे, लेकिन आज एक एक वोट पे जोर लगता है।
ठीक है, कुछ बताएंगे?
कुछ नहीं सर, युवाओं की जो तरक्की थी सारी रोक रखी है बीजेपी ने।
अच्छा,
अब ये सरकार बदलेगी, बदलाव हर युवा चाहता है।
अच्छा, बदलाव चाहते हैं।
बिल्कुल।
तो दस सालों में मतलब कुछ ऐसा दिखा कि यूथ के लिए हुआ हो हरियाणा में, जिसको लेकर अब सब कोई भी सरकार पूरा तो गलत नहीं करती है?
कुछ नहीं है तो सिर्फ एक जुमला की सरकार है।
अच्छा,
ये नायब सैनी बैठा दिया इन्होंने, सिर्फ एक लोगों को ये कह दिया, ये पक्के कर दिया, ये कर दिया, कुछ ऐसा हुआ नहीं अभी तक।
अच्छा, सैनी सैनी जी को लाने से बीजेपी कोई फायदा नहीं।
हाँ, ये सिर्फ एक जुमला नहीं, क्या फ़ायदा होगा? फ़ायदा उनको तो सिर्फ एक आश्वासन दे दिया कि ये मांगे पूरी होगी, ये कर दी, लेकिन क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ। अभी इलेक्शन आ गया, आचार संहिता लगने के बाद में कोई पक्का थोड़ी हुआ है।
तो इस बार बदलाव चाह रहे हैं।
बिल्कुल बदलाव चाहे।
क्या लग रही है, मतलब कांग्रेस की स्थिति और बीजेपी की स्थिति देखें तो अभी प्रदेश में क्या है?
एक तरफा सरकार है सर कांग्रेस की।
सीटों का क्या लग रहा है?
सीटों का सर एक तरफा माहौल है बिल्कुल।
अच्छा, एक तरफा है।
हाँ हाँ।
चलिए, और आप भी बता दीजिए, Vinesh Phogat अचानक से चुनाव के मैदान में उतरी, क्या माहौल दिखाई दे रहा है फिलहाल विधानसभा में, और खासकर ये तो गांव है?
बहुत बढ़िया माहौल है भाई साहब। खिलाड़ी की उससे पहले तो गांव ने सम्मानित था, गांव का गौरव था, पहले भी गांव ने आदरमान अच्छा था, सबका सिर की रही है। और ये मालिक ने सुन लिया, टिकट दे दी तो और भी और आगे बात हो गई, हल्का है भी नो है कि भाई मतलब कुछ न कुछ और आगे बड़का ने भी फायदा हुआ उस चीज़ का, एकेडमी वगैरह या कि स्पोर्ट्स में बड़का ने गाइडलाइन देगी अच्छी है तो कुछ जानकारी है तो उसने हल्का बढ़ेगा आगे।
बीजेपी की तरफ से कई बार सवाल उठाया जा रहा है कि भाई चुनाव में टिकट लेना अचानक से और ये सब, इन मामलों पर सवाल उठाया जा रहा है, क्या कहना चाहेंगे?
चुनाव में तो भाई साहब पहले खिलाड़ियाँ नौरा ने भी ली है टिकट, उन पर तो मतलब बीजेपी ने खुद ने टिकट दी जब वे खिलाड़ी नहीं थे।
हम्म हम्म
बीजेपी ने और खिलाड़ियों को टिकट पहले दिया है, वो भी तो खिलाड़ी ही थे।
बीजेपी की तरफ से एक बार बीच में ऑफर आया था, कहा गया कि अगर वो चुनाव लड़ना चाहती है तो हमारी पार्टी से भी लड़ सकती थी।
जिस दिन हम टीवी देख रहे थे ना, सारा गांव टीवी देखा था, डेरा में बैठे थे, उस दिन वे चीज़ हम देख रहे थे कि मतलब जो बाद में इतना ज्ञान तो को नहीं, लेकिन कोई भी बीजेपी का कोई ट्वीट वगैरह या कुछ इस प्रकार का होया तो आप बताओ
हाँ। हम्म नहीं, लेकिन कई नेताओं ने मौखिक मौखिक तौर पर कहा इस बात को।
ना, नहीं कोई वो नहीं। नायब सिंह ने अपने जो सीएम साहब हैं उन्होंने घोषणा करी थी भाई मतलब यह कराएंगे वो कराएंगे, लेकिन जब दिल्ली से लेने गए कोई बीजेपी का कोई नेता वहाँ आया हो, किसी ने कोई मतलब एक स्टेटमेंट भी यूँ दी हो कि भाई मतलब यह है, कोई प्रोत्साहन की कोई भी कोई बात अगर बीजेपी की तरफ तक किसी एक ने भी अगर करी हो तो आप बताओ।
चुनाव के मैदान में उतरी है, क्या लगता है माहौल आ, क्या बन रहा है हरियाणा में, चूंकि उनको इस चुनाव में प्रचार के लिए भी उतारा गया है और यहाँ से चुनाव भी लड़ रहे हैं, तो विधानसभा में क्या माहौल दिखाई दे रहा है और खासकर गांव में?
भाई साहब गांव ने और हल्का ने पूरा वेट था, क्योंकि दिल्ली में हमारी इतनी बसाई को नहीं, जंतर मंतर था सरकार का रोला था, आड़ा ही उसका घर है, गांव है, हल्का है, आड़ा पूरा मतलब आदरमान तो पूरा नु बता देंगे कि इसके गिला भाई की है।
अच्छा, हाँ, अच्छा, हाँ, अच्छा, अच्छा। जंतर मंतर पे जो हुआ कुछ हुआ उस वक्त गांव वाले क्या सोच रहे थे?
उस वक्त गांव वाला ने मतलब इस अलग ते भी पूछा है, बताओ बेटा किस प्रकार की बात है। पहले भी मतलब उस एक साल पहले गांव में जब आई थी, मेरा दो गुड़िया हैं, छोटी गुड़िया मतलब ठीक थी खेल में, योगा में वो स्टेट डिस्ट्रिक्ट लेवल की रही है, तो उसके बाबत बात थी मतलब खेला में करा करो, तो उस टाइम पे भी खेला में इतना बढ़िया नहीं है आका, मतलब ओड़े शोषण बहुत ज़्यादा और बहुत बात हुए हैं भाई, ओड़े भी मतलब यही सरकार की वे चीज़ चल रहे हैं करो, उन्होंने पूरी खुल के तो नहीं बता पाई उस टाइम पे, लेकिन जब वो होया जब तो सारे ने देखा है, आपने भी देखा, सबने बेरा।
ठीक है, खट्टर सरकार आपने साढ़े नौ साल के करीब देखा, अब सैनी जी हैं पद पे, क्या लगता है मतलब हरियाणा में का माहौल आ, किस तरफ जा रहा है और क्या सोच रहे हैं, क्योंकि दो टर्म आपने बीजेपी की सरकार को देखा है।
भाई साहब हर वर्ग, चाहे वो कर्मचारी का है, चाहे मजदूर का है, चाहे किसान का है, मतलब ऑनलाइन सब कुछ होया है। बड़का तक मतलब ये दे दिए, लैपटॉप दे दिए, बड़ी अच्छी बात है, स्टूडेंट को दो, गरीब स्टूडेंट को दो, बिल्कुल खुश हाँ। लेकिन ऑनलाइन होया कि आडवाणी ने अपने नेट बढ़ा दिए, इन वे जुआ खेलन सिखा दिए, और रिश्ता आगे तो किमें को नहीं, नौकरी का तो कोई ध्यान को नहीं।
इस बार बदलाव चाह रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, क्या माहौल बन रहा है और क्या सोचा जा रहा है?
बिल्कुल।
हैं?
इन्हें पूछ ले।
नहीं आप ही बताइए, आप ही तो गांव से हैं। हैं?
बढ़िया माहौल है गांव का।
बढ़िया है।
हाँ,
तो क्या लग रहा है, मतलब कितना आसान है या कितना मुश्किल है?
आसान जीत है हमारी तो।
आसान है।
हाँ, बिल्कुल आसान जीत है।
और कुछ ऐसा कोई नया प्रत्याशी बीजेपी?
चाहे सैनी का बाबू आ जाओ जब भी जीतेगी।
अच्छा, इतनी नाराजगी है।
हाँ हाँ।
चलिए भैया, आप लोग बता दीजिए क्या चल रहा है, बताइए जरा।
बढ़िया चल रहा पूरा हल्का में।
हैं? मुलाकात हुई
और सब बहू हमारे हमारे पास मेरे हुआ है।
कल? कल मुलाकात हुई तो क्या बातें हुई?
कल भी कल भी हुई थी मुलाकात। बस सरपंच का बेटी का नमस्कार नमस्कार, ज़्यादा पब्लिक ज़्यादा थी उड़े तो ज़्यादा आगे नहीं।
हम्म, कल भीड़ लगी होगी।
हाँ पिक्चर हुआ था थोड़ी बढ़िया चल रहा जमा पूरा पूरी तैयारी चल रही है।
हम्म, पूरे तैयार हैं आप लोग?
हाँ
आप बीजेपी को एक मजबूत कैंडिडेट या फिर कोई अलग कैंडिडेट या किसी और हलके का लाके कैंडिडेट दे, ऐसा तो कोई?
ये ये तो मैदान है, किसी ने लिया हो आटे लाख दिन बात ही दो बड़ा मैदान हम तैयार पूरे सब एक में तैयार हल्का के जे और मिला लो हल्का जब जब भी नहीं हारते।
हम्म, तो आप लोग तैयार हैं पूरा?
हाँ हम तैयार बहुत फल जमा फल तैयारी है।
अच्छा, सभी लोग तैयार हैं। अच्छा, जैसे बीजेपी कहीं ना कहीं सॉफ्ट कॉर्नर दिखा रही है, इससे बीजेपी को कुछ फायदा होगा?
वो बिजलियाँ बना लिया जब उनको होंदा तो मानसा तो बस की रह रही है।
अच्छा,
बिजली बिजली ओके बोल रहा फिल्म में तक आओ। हाँ।
हम लोग Vinesh Phogat के गांव में यानी कि ससुराल में पहुंचे हैं और तमाम ये लोग हैं। नॉमिनेशन अभी नहीं हुआ, लेकिन उससे पहले तैयारी शुरू हो चुकी है और गांव वाले जो हैं अपनी तरीके से पूरी तैयारी में है कि किसी भी तरीके से पूर्ण बहुमत से Vinesh Phogat को जिताया जाए, पूरी तैयारी में लगे हुए हैं। आगे भी चलेंगे हरियाणा के अलग-अलग ज़िलों में, अलग-अलग विधानसभाओं में और आपको माहौल दिखाएंगे क्या कुछ चल रहा है। फिलहाल के लिए नमस्कार।